हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम Photoshop Toolkit मतलब Ps Toolkit के इंटरफेस के बारे में देखेंगे। चलिए हम लोग Ps Toolkit start कर लेते हैं। जैसा कि आपको पता है कि Ps Toolkit एक ऑल इन वन सॉफ्टवेयर है जिसमें ढेर सारे ऑप्शंस हैं अलग-अलग कामों के लिए, जैसे एक्सपोजर करेक्शन हो, रिटचिंग हो, कलर इफेक्ट डालना हो, एल्बम डिजाइन करना हो, पासपोर्ट बनाना हो, ऐसे ढेर सारे ऑप्शंस हैं। और इतने सारे ऑप्शंस को एक छोटे से इंटरफेस में कैसे सेट किया गया है ताकि आप उसका इस्तेमाल आसानी से कर सकें, मैं आपको बताता हूँ। तो ये है Ps Toolkit का इंटरफेस। इसे सबसे पहले आप यहाँ पर से आप पकड़ के फ़ोटोशॉप में कहीं पर भी मूव कर सकते हैं, रख सकते हैं। जब भी आपको इसकी ज़रूरत ना हो आप यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो यह मिनिमाइज हो जाएगा। मिनिमाइज मोड में रख के आप अपना काम कर सकते हैं। जब भी आपको ज़रूरत हो यहाँ पर डबल क्लिक करके उसे वापस ओपन कर सकते हैं। ओके, अगर आपको इसका इंटरफेस का साइज बड़ा लग रहा है, अगर आपको छोटा करना है तो यहाँ पर क्लिक करके आपको सेटिंग में जाना है और सेटिंग में यहाँ पर एक से लेकर पाँच तक साइज दिए हुए हैं। फिलहाल ये एक में सेट है। मैंने इसका साइज चेंज कर दिया four. Okay, P S toolkit restart हो रहा है और अब वो छोटे साइज में ओपन हो रहा है। ये देखिए, मैं वापस इसे वन में कर लेता हूँ, सेटिंग साइज वन। तो आप अपने मॉनिटर के रेजोल्यूशन के हिसाब से इंटरफेस का साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं ढेर सारे वर्क स्पेस दिए हुए हैं जिसके अंदर और ऑप्शंस हैं। जैसे अगर आपको कलर करेक्शन करना है, आप कलर करेक्शन के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, कलर करेक्शन से रिलेटेड बटन्स ओपन हो जाएंगे। ये होम बटन है, यहाँ पर क्लिक करते के साथ आप वापस चले जाएंगे। जैसे आपको बैकग्राउंड चेंज करना है, इस पर क्लिक कीजिए, बैकग्राउंड चेंज से रिलेटेड ऑप्शन आ जाएंगे। होम बटन पे क्लिक कीजिए, आप वापस चले जाएंगे। अगर आपको बैच करेक्शन करना है, इस पर क्लिक कीजिए, बैच करेक्शन से रिलेटेड ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। होम बटन पे क्लिक कीजिए, आप वापस चले जाएंगे। ये होम बटन आईफोन के होम बटन जैसा काम करता है, आप क्लिक करते के साथ वापस होम स्क्रीन पे चले जाते हैं और जो भी काम करना है आप यहाँ पर से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर पासपोर्ट बनाने से लेकर sky replacement, background change, frame and quotes, ढेर सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। Oil painting, three D text and mockups, water marking. लेकिन आप में से कई लोग सिर्फ एल्बम डिजाइन करते हैं, कई लोग सिर्फ पासपोर्ट बनाते हैं, कई लोग सिर्फ रिटचिंग का काम करते हैं। तो अगर इस वर्क स्पेस में से, यहाँ पर दिए हुए वर्क स्पेस में से कोई सा भी वर्क स्पेस आपके इस्तेमाल का नहीं है, फ्रिक्वेंटली आप उसका इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो आप यहाँ पर जाके उसे अनचेक कर सकते हैं। ये देखिए, मैं जिस भी ऑप्शन पे, जिस भी वर्क स्पेस पे अनचेक कर रहा हूँ वो यहाँ से हटता जा रहा है।
ये देखिए, तो इस तरीके से आपकी रिक्वायरमेंट के जो वर्क स्पेस होंगे, जो ऑप्शंस होंगे, उसे आप यहाँ पर विजिबल रखिएगा, बाकी को आप हाइड कर सकते हैं। और जब भी आप उसे वापस लाना चाहें आप यहाँ पर क्लिक करके उसे वापस ला सकते हैं। ओके, जैसे ये देखिए आप बैकग्राउंड चेंज कर रहे हैं, बैकग्राउंड चेंज के ऑप्शन पे आपने क्लिक किया और अब आपको स्काई रिप्लेस करना है। आप वापस जाइए, यहाँ पर से स्काई रिप्लेसमेंट का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, स्काई रिप्लेसमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। इसके अलावा आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप एक और P S toolkit open कर लीजिए। आप एक बार में चाहें तो कितने भी P S toolkit open कर सकते हैं। ये देखिए, अब यहाँ पर दो P S toolkit open हो गया है। ओके, मैंने यहाँ पर colour tone and effect open कर दिया और यहाँ पर से चलिए ज्वेलरी हाईलाइट ओपन कर दिया। अब मुझे यहाँ पर रिटचिंग करना है, तो मैं यहाँ रिटच एंड मेकअप ये ओपन कर लिया और ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने दो पैनल ओपन करके रखा है एक ही सॉफ्टवेयर का। अब जब भी मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी मैं ये यूज कर लूँगा, जब मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी मैं यहाँ पर यूज कर सकता हूँ। इस तरीके से आप अलग-अलग पैनल्स ओपन रख सकते हैं। जब भी आपको जिसकी ज़रूरत पड़े उसे आप यूज कीजिए, ज़रूरत नहीं है तो आप डबल क्लिक करके उसे मिनिमाइज कर लीजिए। मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी मैं इसे मैक्सिमाइज कर लूँगा, इसकी ज़रूरत पड़ेगी इसे मैक्सिमाइज कर लूँगा। इसे अगर हटाना होगा तो मैं इसे यहाँ पर से क्लोज कर लूँगा, या फिर कोई दूसरा वर्क स्पेस यहाँ ओपन करना है मैं कोई दूसरा वर्क स्पेस यहाँ पर ओपन कर लूँगा। ये देखिए, तो इस तरीके से आप एक ही सॉफ्टवेयर को कई बार ओपन भी कर सकते हैं और आप चाहें तो यहाँ पर होम बटन की सहायता से वापस जा सकते हैं और कोई दूसरा वर्क स्पेस इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी आपने देखा all in one software P S toolkit के वर्क स्पेस के बारे में और उसे आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं आसानी से उसके बारे में। इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.